पश्चिम बंगाल में हो रहे विधानसभा चुनाव में आज 5वें चरण के लिए मतदान हुआ। इसी के साथ बंगाल में कुल 5 चरणों में 180 विधानसभा सीटों के लिए मतदान की प्रक्रिया संपन्न हो गई। वहीं अब 3 चरणों में 114 सीटों पर मतदान बाकी रह गया है। आज की वोटिंग में बंगाल में सुबह से ही मतदाताओं की लंबी लंबी कतारें देखने को मिल रही थी। लोगों ने बढ़ चढ़ कर मतदान किया। तो आज 5वें चरण के लिए कितना हुआ मतदान, देखिए इस रिपोर्ट में। बढ़ती महामारी के बीच पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव जारी है और 5वें चरण के तहत आज राज्य की 45 विधानसभा सीटों के लिए वोटिंग हुई। इसके बाद बंगाल में अब केवल 3 चरणों का मतदान बाकी है, जिनमें 114 सीटों के लिए वोट डाले जाएंगे। 5वें चरण में आज लगभग उनासी फीसदी मतदान हुआ है। मतदान के लिए सुबह से मतदान केंद्रों में बाहर लंबी लंबी कतारें देखने को मिल रही थी, जिसमें पुरुषों के साथ साथ महिलाओं ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। 5वें चरण में कुल एक करोड़ तेरह लाख तिहत्तर हजार तीन सौ सात मतदाता हैं, जिनमें लगभग उन्यासी फीसदी मतदाताओं ने अपने मतों का प्रयोग किया। इसी के साथ आज 342 उम्मीदवारों की किस्मत ईवीएम में कैद हो गई। जिन सीटों पर मतदान हुआ है उनमें उत्तर 24 परगना की 16 सीटें, दार्जिलिंग की सभी 5 सीटें, नादिया की 8 सीटें, पूर्वी बर्धमान की 8 सीटें, जलपाईगुड़ी की सभी 7 सीटें और कलिम्पोंग की 1 सीट शामिल है। आपको बता दें कि साल 2016 के विधानसभा चुनाव में तृणमूल कांग्रेस ने इन 45 में से 32 सीटों पर जीत दर्ज की थी। कांग्रेस और लेफ्ट पार्टियों को 10 सीटें मिली थीं, जबकि 3 सीटें अन्य के खाते में गई थी। 2016 के विधानसभा चुनाव में इन सीटों पर बीजेपी का खाता भी नहीं खुल पाया था, लेकिन जब 2019 के लोकसभा चुनाव हुए थे तो बीजेपी को टीएमसी की तुलना में ज्यादा वोट मिले थे। बीजेपी ने यहां 45% मतदान हासिल किया था, जबकि टीएमसी को इकतालीस दशमलव पाँच फीसदी वोट मिले थे। हालांकि टीएमसी को यहां 23 सीटों पर बढ़त मिली थी और भाजपा को 22 सीटों पर बढ़त मिली थी। DB Live की रिपोर्ट।